उत्राखंड के उत्रकाश्री में 12 नवंबर को चार धा मार्क पर नियमाना धेन सुरंग का एक हिस्सा ढाय गया था इसमें फ्रसे मजदूरों को बचाने के लिए पिछले दो हपतों से चल रहा है प्रयास अपने अंतिम पड़ाओं में देमो के लिए पाइपलाइन के अंदर गए NDRF कर्मियों ने कहा कि अभ्यास के दौरान उन्हें सास लेने में कोई समस्या नहीं हो और वे आराम से बाहर निकल सकते हैं साथ ही बचाओ कारे के समय उप्योग की गई ओगर मश्रीन का प्लैटफर्म सही हो गया है और आज शाम तक मज़दूरों को बाहर निकाल लिये जाने की उम्मीद है सडक और पडिवान मंत्राले के अतरिक तक्निकी सचिव महमूद एहमत के मुताबिक बर्मा ड्रिलिंग मश्रीन को फिर से जोड दिया गया है वेल्डिंग के बाद एक नया पाइपलेंड डाला जाएगा जिसमें दो घंटे का समय लग सकता है दो घंटे के बाद सुरंग के अंदर फिर से पाइप डाले जाएंगे और मजदूरों तक पहुचने की पूरी कोशिस की जाएगे साथ उन्होंने बचाओ कार में आर हीरू काउटों की भी जनकारी दी हमने 23 के सवेरे और लोगों को बुला लिया था क्या पता आगे और कोई बाधाय आएं तो प्रवीन और बल्विंदर के साथ हमारे साथ और भी इनके लड़के आए उनका भी ना मैं आपके साथ शेयर करूँगा करीब आट नौ लोगों की टीम है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये लोग बड़ी बहादूरी से बिल्कुल फिर राद भर जाकर ये जो पाइप पाइप जो आप देखे जो च्छट पर ऐसा रहता है और लंबा साय से होके और मलबा के साथ कुलैप्स के बाद ये मिशीन में ये सामने ऑगर इसलिए चल नहीं पाया तो वो ऑगर के जो ब्लेड्स हैं वो ऑगर के ब्लेड्स के चारों तरफ ऐसे मुड़ गया auger के blades भी हमारे damage हुए और इसलिए हमें वापस auger को वापस लाना पड़ा auger के blades को हमने repair की हैं अभी जो साफ सफाई करनी थी ये बच्चे अंदर गए और इन्होंने clean किया उदर का साफ का कोई और girder या कोई और इस तरह की metal ना हो ये check किया और अब वो वापस उस auger को fit करें इस बीच हमने ये भी देखा कि auger machine जिस concrete जिस platform पे installed है वो भी weak हो रहा था क्योंकि इतना pressure इतना torque बढ़ रहा था क्योंकि अब distance भी ज्यादा हो रहा है 45 मिटर से और हम आगे जानी कोशिश कर रहे हैं तो हमने इसी समय ऐसा नहीं कि हमने कोई भी समय waste किया ये कोई भी समय वेकार में extra लिया है वैसा नहीं हुआ है हम इसी समय जब ये cleaning हो रहा था अंदर pipe सफाई हो रही थी और जो जितने सारे metal के four poles जो मैंने आपको भी दिखाया या उससे पहले भी जो girders जो की उसकी और जो भी rock bolting कहते हैं rock bolting भी की हमने ताके machine फिर से मजबूत से बैठा रहे proper उसका rock bolting और grouting के वज़े से हमने ज़ादा concrete डाला और मजबूत रहे हमने अब कोस accelerating agent डाला कि जल से जल concrete जम जाए time कोई waste रहो हम ये करके सारा फिर से set की है आप auger को हमने वापस reassemble कर लिया है अब जैसे हम अभी आपको इसी press briefing में ये बताना चाहेंगे कि जब welding हो जाएगी आप जो नई pipe अब हम डालेंगे उसकी welding हो जाएगी दो घंटे लगते हैं उसमें welding के process में भी आपको ये पहले भी मैंने समझाया है कि welding का process इतने इतने बारीकी से हमें करना पड़ता है और इतने केरफुली करना पड़ता है कि welding के जगा pipe से भी मजबूत रहें ये प्रयास रहता हमारा दो घंटे बाद हम उमीद करते हैं welding हमारी पूरी हो और हम pipe push करें इस बार आगे push करें इस बार कोई बाधाएं हमारे रास्ते पे ना आए कोई अड़्चन और ना आए ऐसे हम प्रात्ना करते हैं आभी कीजी हमारे साथ ताकि हम तेजी से और आगे बढ़ें